नमस्कार, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं The News और मैं रानी गुप्ता आपके साथ। इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है। बता दें कि पिछले दिनों Udhayanidhi स्टालिन के द्वारा सनातन धर्म को लेकर के विवादित बयान दिया गया था। अब उनकी जो मुश्किलें हैं वो बढ़ती हुई नजर आ रही है। तो वहीं दूसरी ओर Udhayanidhi स्टालिन के इसी बयान का समर्थन दरअसल Congress के राष्ट्रीय अध्यक्ष mallikarjun kharge के बेटे priyank kharge के द्वारा भी किया गया था और उन्होंने कहा था कि जो धर्म समानता का अधिकार नहीं देता वो किसी बीमारी से कम नहीं है। अब इन दोनों की ही मुश्किलें बढ़ चुकी है क्योंकि उत्तर प्रदेश में बाकायदा इसको लेकर के इन दोनों के खिलाफ वहां के अधिवक्ताओं ने एफआईआर दर्ज करवाई है। ऐसे में कहा जा रहा है कि जिस तरीके से ये हेट स्पीच Congress के नेता के द्वारा दिया जाता है, बाकायदा राष्ट्रीय अध्यक्ष के वो बेटे हैं priyank kharge, तो वहीं अगर हम Udhayanidhi स्टालिन की बात करें तो वो भी तमिलनाडु के सीएम mk स्टालिन के बेटे हैं। लेकिन ऐसी बयानबाजी सनातन धर्म को लेकर के इससे सभी ओर देश में लोगों के बीच गुस्सा फूटा पड़ा है। तो वहीं दूसरी ओर सनातन धर्म की डेंगू से तुलना के बाद एक बार फिर से हिंदू धर्म की उत्पत्ति पर सवाल उठाए गए हैं। ताजा बयान कर्नाटक के गृह विभाग के मंत्री परमेश्वर की तरफ से आया है। परमेश्वर ने कहा कि हिंदू धर्म की उत्पत्ति के बारे में किसी को नहीं पता, यानी कि सीधे तौर पर एक के बाद एक Congress के नेता हो या फिर विपक्षी दल में शामिल नेता हो, उनकी बयानबाजी सनातन धर्म के खिलाफ देखने को मिल रही है। उधर अगर हम बात rahul gandhi की करें, लालू यादव की करें, लालू यादव जो कि ऐसे नेता हैं जिन्हें काफी वरिष्ठ माना जाता है, लेकिन वो भी सावन के दौरान मांसाहार करते हुए नजर आए थे और इस चीज को लेकर के भी लोगों ने बहुत सवाल उठाए थे और लोगों का कहना था कि india alliance जो है बार-बार अपने कर्मों से ये साबित कर रही है कि इनका जो गठबंधन है वो हिंदुओं को ठेस पहुंचाने के लिए, सनातन धर्म को बदनाम करने के लिए ही हुआ है, चाहे फिर वो इस तरीके की बयानबाजी हो या फिर सावन के पवित्र महीने में मांसाहार सेवन हो। बता दें कि कर्नाटक के तुमकुर शहर में एक जनसभा में मंत्री परमेश्वर ने कहा कि दुनिया के इतिहास के अनेक धर्मों का उदय देखा है, लेकिन किसी को ये नहीं पता कि हिंदू धर्म कब जन्मा या इस धर्म को किसने जन्म दिया। इस पर सवाल निशान लगा हुआ है, किसी ने इस सवाल का हल नहीं ढूंढा। बौद्ध धर्म और जैन धर्म की भारत में उत्पत्ति हुई, इस्लाम और ईसाई धर्म देश से बाहर से आए हैं, ये सभी मानवता के भले के लिए आए हैं। यानी कि कर्नाटका के जो मंत्री हैं परमेश्वर, उन्हें यही नहीं पता कि सनातन धर्म की उत्पत्ति कैसे हुई है या फिर कहां ये जन्मा है। लेकिन सनातन धर्म के बारे में जिन्हें पता है वो ये जानते हैं कि सनातन धर्म की उत्पत्ति इसी धरती से हुई है, भारत से हुई है और ये धर्म कोई, आ, 100 साल 200 साल पुराना नहीं बल्कि हजारों साल पुराना इतिहास है। तो वहीं आपको बता दें कि सनातन धर्म को लेकर के विवादित टिप्पणी करने पर तमिलनाडु मुख्यमंत्री के बेटे Udhayanidhi स्टालिन और Congress अध्यक्ष mallikarjun kharge के बेटे priyank kharge के खिलाफ रामपुर में एफआईआर दर्ज की गई है। वरिष्ठ अधिवक्ता हर्ष गुप्ता और राम सिंह लोधी ने रामपुर की कोतवाली सिविल लाइंस में धार्मिक भावनाएं आहत होने की शिकायत की है। इस मामले को लेकर के अधिवक्ता हर्ष गुप्ता ने कहा कि 4 सितंबर 2023 को अखबार में विस्तार से खबर छपी कि तमिलनाडु के मंत्री उदयनिधि स्टालिन, जो कि तमिलनाडु के सीएम mk स्टालिन के पुत्र हैं, उन्होंने सनातन धर्म के बारे में अभद्र टिप्पणी की। उन्होंने सनातन धर्म की तुलना कोरोना, डेंगू और मलेरिया जैसी गंभीर बीमारियों से कर दी। अगले दिन कर्नाटक सरकार में मंत्री और Congress अध्यक्ष mallikarjun kharge के पुत्र priyank kharge ने भी उदयनिधि के भाषण का समर्थन किया। अधिवक्ता हर्ष गुप्ता ने कहा कि उदयनिधि और priyank kharge के भाषण से हमारी धार्मिक भावनाएं आहत हुई हैं। हमारा सनातन धर्म अनंत धर्म है, निरंतर धर्म है, जिस पर किसी भी व्यक्ति विशेष को या किसी भी धर्म के व्यक्ति को कोई भी अभद्र टिप्पणी करने की आवश्यकता नहीं है। टिप्पणियों से हमारी भावनाओं को ठेस पहुंची है। बार एसोसिएशन रामपुर के पूर्व अध्यक्ष राम सिंह लोधी ने इस मामले की शिकायत पुलिस अधीक्षक से भी की है। इसके बाद सिविल लाइंस थाने में ये केस दर्ज किया गया है। वहीं अधिवक्ता ने कहा कि वे कानूनी कार्रवाई चाहते हैं। उन्होंने जानबूझकर हमारी भावनाओं को आहत पहुंचाने के लिए भाषण दिया है, जिसके लिए किसी भी कानून का समर्थन प्राप्त नहीं है। अधिवक्ता ने कहा कि वो जितने बड़े पद पर आसीन हैं, उनको इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि वो केवल अपनी ही वर्ग के विशेष मंत्री या पद पर आसीन नहीं, बल्कि पूरे स्टेट को रिप्रेजेंट करते हैं और स्टेट में सभी प्रकार सभी धर्म के व्यक्ति निवास करते हैं। ऐसे में, अ, सवाल उठ रहा होगा आपके जहन में कि आखिर वो कौन सा बयान है जो कि priyank kharge और उदयनिधि के द्वारा सनातन धर्म को लेकर के दिया गया है, जिसको लेकर के इतना बवाल देश भर में देखने को मिल रहा है। दरअसल तमिलनाडु के मुख्यमंत्री mk स्टालिन के बेटे उदयनिधि स्टालिन ने शनिवार को बेहद आपत्तिजनक बयान दिया था। उन्होंने कहा था कि सनातन धर्म बीमारी की तरह है, इसलिए इसे खत्म कर दिया जाना चाहिए। उन्होंने इसकी तुलना मलेरिया, डेंगू और कोरोना जैसी गंभीर बीमारी से की। तमिलनाडु में सनातन उन्मूलन सम्मेलन आयोजित किया गया था और इसी दौरान उदयनिधि स्टालिन ने यह बड़ा स्टेटमेंट दिया था, जिसके बाद उदयनिधि स्टालिन ने रविवार को अपने सनातन धर्म संबंधी विवाद पर प्रतिक्रिया भी दी थी और कहा कि मैं फिर से कह रहा हूं कि मैं केवल सनातन धर्म की आलोचना की है कि सनातन धर्म को खत्म कर देना चाहिए और ये बात मैं लगातार कहूंगा। यानी कि उन्होंने अपनी बात को दोहराई, वो अपने बात में कायम रहे, ना ही माफी मांगी और ना ही अपने इस बयान को लेकर के कोई सफाई दी, जिसकी वजह से देश भर में लोगों का गुस्सा फूट रहा है। वहीं अगर हम mallikarjun kharge के बेटे priyank kharge की बात करें तो उन्होंने ये कहा, अ, उदयनिधि स्टालिन के बयान का समर्थन करते हुए कि कोई भी धर्म जो समानता को बढ़ावा नहीं देता या आपको मानव होने की गरिमा सुनिश्चित नहीं करता, वो धर्म नहीं है।
priyank kharge ने आगे ये भी कहा कि मेरे मुताबिक कोई भी धर्म जो आपको समान अधिकार नहीं देता या आपके साथ इंसानों जैसा व्यवहार नहीं करता, वो एक बीमारी के समान है। तो लगातार इस तरीके से Congress के नेताओं के द्वारा विपक्षी गठबंधन में जो शामिल पार्टियां हैं उनके नेताओं की तरह इस तरीके की बयानबाजी की जा रही है, जो कि आने वाले समय में गंभीर मुद्दा बनता जा रहा है, क्योंकि देश भर में जो सनातन धर्म को फॉलो करने वाले लोग हैं उनका ये मानना है कि india alliance भले ही उन्होंने अपने गठबंधन का एक नया नाम INDIA के नाम पर रखा है, लेकिन इनके जो कार्य हैं, इनकी जो बयानबाजी है वो पूरी तरीके से हिंदू विरोधी इनका चेहरा दर्शाता है। ऐसे में ये कहीं ना कहीं देश के उन लाखों लोगों की भावनाओं को आहत कर रहे हैं जो कि सनातन धर्म का पालन करते हैं, जो कि सनातन धर्म को मानते हैं। जाहिर तौर पर आने वाले लोकसभा चुनाव के लिए भी ये अलग से विपक्षी गठबंधन के लिए एक नई मुश्किल खड़ा कर रहा है, क्योंकि देश में कई सारे ऐसे लोग हैं जो कि सनातन धर्म को मानते हैं और बार-बार ऐसी टिप्पणियां, ऐसी बयानबाजी Congress समेत उन 28 राजनीतिक पार्टियों के लिए एक बड़ी मुश्किल खड़ी कर सकती है और आने वाले समय में ये करारी शिकस्त भी इस विपक्षी गठबंधन को भुगतना पड़ सकता है। तो वहीं अगर दूसरी ओर बात करें तो लगातार ना तो Congress के नेताओं के द्वारा ना ही विपक्ष के नेताओं के द्वारा इस तरीके की जो बयानबाजी की जा रही है इसको लेकर के वो सफाई भी नहीं देना चाहते और ना ही कोई माफी मांगना चाह रहे हैं, बल्कि अपने बयान पे वो कायम भी है। अब इसको लेकर के देश भर में सियासत देखने को मिल रही है। BJP के नेता लगातार इस बयानबाजी के बाद से ही Congress और mk स्टालिन के बेटे Udhayanidhi स्टालिन पर हमलावर हैं और उनका कहना है कि ये जो विपक्षी गठबंधन का चेहरा है, इनकी बयानबाजी से साफ तौर से देखने को मिलता है कि यही इनका असली चेहरा है और आने वाले समय में ये देश को सिर्फ और सिर्फ खंडित करने का काम करेंगे, सनातन धर्म को बदनाम करने का काम करेंगे। फिलहाल इस खबर को लेकर के आपकी क्या राय है हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। आगे की और भी अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।